हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है। और जैसा कि मैंने आपको बोला था, मैं बहुत जल्द आपको देने वाला हूं अब सेकंड वीडियो ASEAN टॉपिक के ऊपर, और आपकी एक बहुत क्विक रिवीजन भी हो जाएगी अगर आप अपने प्री बोर्ड एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं या फिर अपनी वाइवा की तैयारी कर रहे हैं। तो इससे पहले वाली जो वीडियो है यूरोपियन यूनियन को लेकर है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा और आप भूलिएगा मत उसे भी देखना अगर आपका वो टॉपिक है ऑलरेडी, अदरवाइज आपकी रिवीजन के लिए तो वो हेल्पफुल है ही है। तो यहाँ सबसे पहले हम जान लेते हैं ASEAN के बारे में। ASEAN की सबसे पहले तो आपको फुल फॉर्म देखनी है, इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो इसकी फुल फॉर्म है association of South East Asian nation, जैसा कि ऑलरेडी यहाँ पर मैंने मेंशन किया है। कई बार टीचर आपसे जनरली यही बेसिक क्वेश्चन ही पूछ लेते हैं। चलो ठीक है, आप अपनी इंट्रोडक्शन दीजिए, इंट्रोडक्शन के बाद पूछिए कि ये, ये बताइए ASEAN क्या होता है जो आपने फाइल में लिखा है। तो इसकी फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations. इसके अलावा ये कब बनाई गई थी, कब इस्टेब्लिश की गई थी, तो ये बनी थी 1967 में। और इसके 5 फाउंडिंग मेंबर्स थे, जिनकी लिस्ट मैं आपको बता देता हूँ कौन-कौन से फाउ-, जो 5 मेंबर थे वो फाउंडिंग मेंबर्स जो हैं, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand, इसके जो 5 फाउंडिंग मेंबर्स थे उनकी ये लिस्ट है। और, अम, बोर्ड आप देख लीजिए क्लियर से। इसके अलावा जो नेक्स्ट 5 मेंबर्स जिन्होंने थोड़ा टाइम बाद में ज्वाइन किया और फिर 5 से ये हो जाते हैं 10, वो हैं उसमें ब्रुनेई दारुसलाम, वियतनाम, लाओ पीडीआर, इसके अलावा जिसको म्यांमार, बयन-, बर्मा बोलते हैं, पहले बोलते थे लाइक, और Cambodia, they also joined ASEAN. और इसके बाद इनका नंबर हो जाता है 10, तो 5 प्लस 5 ये हो जाते हैं 10 मेंबर्स। आपसे पूछा जा सकता है कि ASEAN किस तरह की एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो सिंपल सी बात है, आपने सिंपल उसका जवाब देना है। वैसे तो एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे इसमें एक क्वेश्चन आ जाता है कि एक जो रीजनल प्रॉक्सिमिटी है वो कैसे हेल्प करती है, इसी की एक्चुअल में टॉपिक को लेकर वो दिया गया है कि जब आप एक रीजन के अंडर होते हैं या एक रीजन में रहते हैं आप, वहाँ पर आसपास की कंट्रीज़ के साथ रिलेशंस डेवलप करना, तो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री ने अपने आप जो अपने आप को जो है डेवलप किया है। तो यहाँ पर आ जाएगा अब आपका ASEAN का मोटो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि ASEAN का मोटो, ये आपको एनसीईआरटी में वैसे नहीं मिलेगा, बट फिर भी मैंने आपको बता देता हूँ। One vision, one identity, one community. हम क्या कहेंगे? One vision, one identity, one community और वन कम्युनिटी। इसका मतलब क्या है कि ये इसका मेन मोटो है जिसके तहत ये ऑर्गेनाइजेशन काम करती है। ये सोचते हैं कि जो हमारे मेंबर स्टेट्स हैं उन सभी का वन विजन होना चाहिए, एक ही उनकी आइडेंटिटी होनी चाहिए, सेपरेट आइडेंटिटी ना हो, और वन कम्युनिटी कि कहीं पर भी लोग आए जाएं तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, जो भी मेंबर स्टेट्स हैं, मेंबर कंट्रीज हैं। नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फिर से है कि ऐसा कौन सा वो आपको ईयर बताना है जब ASEAN मेंबर्स ने एक डील साइन की थी, किस पर्पस के लिए, to create a nuclear free zone area.
कि जो यहाँ पर हमारे जो मेंबर स्टेट्स हैं वहाँ पर न्यूक्लियर फ्री जोन एरिया होगा। कौन सी वो डील साइन किस ईयर में साइन की गई थी, वो थी 1995 में, ताकि साउथ ईस्ट एशिया में ऐसी कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा in which year ASEAN adopted vision 2020, next question मैंने मेंशन किया कि उन्होंने 2020 विजन जो है किस साल वहां पर लिया था, यानी उस टाइम सोचा होगा, तो वो ईयर है 1997 में। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, in which year ASEAN launched ASEAN community. ASEAN community इन्होंने कब लॉन्च की थी, तो ये इन्होंने लॉन्च की थी 2015 में। और यहाँ से जो आपके क्वेश्चंस हैं और थोड़े से डीप और गहरे होते चले जाएंगे, क्योंकि देखो ASEAN कम्युनिटी अकेली एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंडर भी कुछ आपसे पूछे जाएंगे कि कोई तीन पिलर्स इसके बताइए, तीन पिलर्स इसके तहत ही काम करती है। तो सबसे पहले आपने ASEAN कम्युनिटी के अंडर जिसका नाम लेना है थ्री पिलर्स में, वो है ASEAN political security community. Second number पे आप बोलेंगे ASEAN इकोनॉमिक कम्युनिटी और थर्ड नंबर पे बोलेंगे ASEAN सोशो इकोनॉमिक कम्युनिटी। ये आपने वहां पर टीचर को अपने बताना कि जो कौन से तीन पिलर्स हैं जिसके तहत ये काम करती है और जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि यूरोपियन यूनियन की तरह जो association of South East Asian nation है ये भी पहले से काफ़ी ज़्यादा बेटर हो गई है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई है। इसके अलावा हम करेंगे what do you know about ASEAN regional forum. ASEAN regional forum के बारे में आपसे पूछा जा सकता है कि ये एक्चुअल में क्या है ASEAN REGIONAL FORUM. तो ये कहेंगे जो एक तो सबसे बड़ी बात क्या है कि इसको इस्टेब्लिश कब किया गया था, 1994 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। और किस पर्पज़ के लिए इस्टेब्लिश किया गया था, ताकि कोऑर्डिनेशन और सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी, ये तीन चीज़ें थी। इसमें जो ASEAN REGIONAL FORUM में कोऑर्डिनेशन आ जाएगा, इसके अलावा जो सिक्योरिटी पॉलिसी है वो हमारी स्ट्रांग रहेगी, ये इसके अंदर इन्होंने करना था। फॉरेन पॉलिसी हमारी बड़ी अच्छी बनी रहेगी। और आपको ये भी पता होना चाहिए जो ASEAN REGIONAL FORUM है उसको इस्टेब्लिश किया गया था अंडर ASEAN सिक्योरिटी कम्युनिटी के अंडर। तो ये भी थोड़ा सा डीप लेवल का क्वेश्चन है जो आपको एक्स्ट्रा नॉलेज देगा। इसके अलावा एक और चीज़ है, जैसे ASEAN ने अपने आप को इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए और क्या किया है, तो यहाँ आप बोलोगे उन्होंने, जैसे यहाँ पर ऑलरेडी मैंने मेंशन किया है what do you mean by FTAs, ये भी एक डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि ASEAN का लिंक इसके साथ है, तो इसको हम नाम देंगे वो क्या है, फ्री ट्रेड एरिया। और इसका जो मेन मोटिव क्या था, इसका मेन मोटिव था ताकि हम इन्वेस्टमेंट में, लेबर या सर्विसेज में एक दूसरे की हेल्प कर सके। सपोज जितनी भी ASEAN कंट्रीज के मेंबर हैं वो चाहते हैं कि अगर हम फ्री ट्रेड एरिया करेंगे, फ्री ट्रेड एरिया का मतलब क्या होता है कि जैसे सपोज एक कंट्री दूसरी कंट्री पे बहुत सारे जो है इंपोर्ट के ऊपर टैक्स लगाती थी, जिसकी वजह से क्या होता है कि बहुत सारी कंट्रीज अपना बिजनेस आगे नहीं बढ़ा पाते। बट ये सब की सब ASEAN मेंबर्स हैं, तो इन्होंने अपना एक फ्री ट्रेड एरिया डेवलप किया है जिसको FTAs बोला है। और उसके तहत क्या होता है कि ये लोग जो हैं इन्वेस्टमेंट के ऊपर जोर देते हैं, साथ में एक दूसरे को इकोनॉमिकली हेल्प तो करते हैं और लेबर और सर्विसेज के ऊपर भी इनका काफ़ी स्ट्रेस या फोकस रहता है। अब अगर आपसे ये पूछा जाता है कि चलो ठीक है, फ्री ट्रेड एरिया की हमने बात की है, तो इंडिया ने साइन किया है अपना एक FTAs तीन ASEAN कंट्रीज़ के साथ, उन तीन ASEAN कंट्री का नाम आपने बताना है। तो देखो सबसे पहले तो क्या है, ASEAN की जो कंट्रीज़ हैं उनको इस बात का डाउट था कि इंडिया, क्योंकि as compare to other countries यहाँ पर इस एरिया में इंडिया थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है, उनको डाउट था कि कहीं ऐसा ना हो इंडिया जो है उनकी मार्केट में इन्वेड करे। इन्वेड करे का मतलब क्या होता है कि इंडिया का माल, जैसे चाइना, आपने देखा है कि चाइना का माल दुनिया के हर एक कोने में पहुंचा हुआ है आज की डेट में, तो उनको भी ये डर था कि कहीं हम इंडिया को आने की परमिशन तो दे दें और कहीं ऐसा ना हो कि हमारी मार्केट में हर जगह आपको इंडिया का ही माल मिले, क्योंकि इंडिया एक रीजनल लेवल पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। लेकिन वो अलग बात है कि हम लोगों की तो ऐसी कोई इंटेंशन नहीं होती, लेकिन उनके मन में डर था इस बात का। तो वहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि इंडिया ने जो तीन कंट्री के साथ साइन किया वो है सिंगापुर, <clears throat> थाईलैंड और मलेशिया। ये कहते हैं कि देखो हमने तो ऐसा कुछ नहीं है हमारे मन में, और हमारा तो ऑलरेडी तीन चार कंट्री, जो तीन कंट्री तो फिक्स हैं ही हैं जिनके साथ हमारा FTA यानी फ्री ट्रेड एरिया साइन हुआ है, जिसका मतलब क्या है कि उन कंट्री से जो है माल यहाँ पर आता भी होगा और यहाँ से वहाँ जाता भी होगा। तो फ्री ट्रेड एरिया का सबसे बड़ा एडवांटेज यही होता है कि आप अपना ट्रेड लेवल जो है बहुत, क्योंकि ट्रेड बीच में आ गया, व्यापार बीच में आ गया वर्ड, तो आप अपना जो है व्यापार का लेवल बढ़ा सकते हैं। तो ये तो क्वेश्चन थे इस टॉपिक के, लेकिन दिस इज़ नॉट ओवर. अभी इस टॉपिक यानी इस चैप्टर के अंदर दो तीन डिफरेंट टॉपिक्स हैं जिनकी डिस्कशन मैं आपके साथ करूंगा। लेकिन जैसा कि ऑलरेडी आपको हर वीडियो में बताता चला जाता हूं कि अगर आपका कोई अभी और ऐसा डाउट है, आप पॉलिटिकल साइंस के अलावा हिस्ट्री में, अगर आपको लगता है ज्योग्राफी का कोई टॉपिक है, साइकोलॉजी का है, सोशियोलॉजी का है, इंग्लिश का है, फिजिकल फाइन आर्ट्स, कुछ भी आपका है, बहुत सारी viva based videos already available हैं। फिर भी कोई ऐसा टॉपिक है जो अभी तक मैंने नहीं दिया तो आप कमेंट सेक्शन में आके जरूर बताइएगा, और साथ में इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना मत भूलिएगा, और साथ में आप चाहें तो मुझे मेरे दूसरे चैनल Taran Sir Vlogs पर भी फॉलो कर सकते हैं। I wish you all the best, thank you very much and have very nice day. लेकिन एक लाइक जरूर कर दीजिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो।